कुट्टे बहुत जादा होशियार होते हैं इतना भी होशियार नहीं होते दोस्त इंसान के अच्छे साथी होने की वज़र से इन्हें इंसानों जैसे ही कई चीजों के लिए ट्रेन किया जा सकता है कोई इंसान ढूणने से भी नहीं मिलेगा जिसे कुट्टे पसंद नहीं होते पर फिर भी अगर आपको कुट्टे पसंद नहीं है तो ये वीडियो आपको जरूर देख लेनी चाहिए क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुत्ते जरूर पसंद आने लगेंगे तो चलि दूस्तों शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक दुनिया के सबसे होशियार कुत्ते लेट्स बिगिन भाई अपका वीडियो थोड़ा और भी ज़्यादा दिल्चस्प होगा क्योंकि ये कुत्ता कुत्ता नहीं आपके घर के काम में हाथ बटाने वाला साथ ही है घर का ऐसा कोई भी काम नहीं है जो ये कुत्ता नहीं कर सकता फर्शाप करना हो, कचरा जमा करना हो या सुपरमार्केट जाना हो हर काम ये आसानी से कर लेगा और इतना ही नहीं दोस्त ये आपके लिए ब्रेकफास्ट भी टेबल पर लगा देगा और घर को इतना साफ रखेगा कि आप बस देखते ही रह जाओगे आपने वो कहानी तो सुनी ही होगी कि जब एक कववे को प्यास लगती है तो वो कववा एक घड़े में जिसमें कम पानी होता है उसमें पत्थर डाल के वो पानी उपर तक लाता है और पानी पी लेता है कहने का तात्थ पर ये ही है कि होशियारी बस इंसानों में नहीं बलकि जानवरों में भी होती है अब यहीं देखिये न, इस कुत्ते के सामने तीन बॉटल्स में खाना रखा है पर उस खाने को पाने के लिए उसको अपने दिमाग का इस्तिमाल करना है ये कुट्त अब इतना होशियार बन चुका है कि ये इस बोटल से बड़ी होशियारी से अपना खाना निकाल लेता है कहते हैं कि सब्र का फल मिठा होता है पर अगर सब्र की उमीद जानवरों से करें तो मैं कहूंगा ये तो कुछ जादा ही हो गया पर मुझे भी गलट ठहराया है इन कुट्तों ने ये कुट्ते तब तक अपने खाने को मुह नहीं लगाते जब तक इनका नाम लेके इनको पुकारा नहीं जाता क्या आपने कभी किसी कुट्ते को घुड सवारी करते देखा है ये भी मैंने नहीं देखा वास्तों में आप इस पर विश्वास ही नहीं कर सकते कि कोई कुट्ता घुड सवारी भी कर सकता है पर ज़रा ये वीडियो देखिए, ये कुट्टा आपने घोडे को कैसे खीशते हुए ले जा रहा है, और बस इतना ही नहीं, देखिए कैसे ये इस घोडे की सवारी भी कर लेता है हम ये मान देते कि कुट्टे हमारी बोली भाशा नहीं समस्ते वो बस हमारे हाव भाव की भाशा समस्ते हैं, पर अब हम एक ऐसे कुट्टे का वीडियो आपको दिखाने वाले है, कि जो इनसान की बोली भी समस्त लेता है ये कुट्टा जो आप देख रहे हो, इसे इसके मालिक द्वारा कुछ इस तरह से ठ्रेन किया गया है, कि ये मालिक की भाशा समस्त के मालिक के कहने पर ये दाएं देखता है, बाएं देखता है, पीछे की तरफ उल्टा चला जाता है, और भी बहुत कोछ आसानी से कर लेता है और बस इतना ही नहीं, बलकि पानी पे सर्फिंग करना, बैक फ्लिप करना, स्केटिंग करना, ये ऐसे काम है जो ये कुट्टा आसानी से कर लेगा हमारे भारती संस्कृति में खाने से पहले श्लोक कहने की परंपरा है, अब हम ये परंपरा कितनी निभाते हैं और कितनी नहीं, ये रिसर्च करने का एक मुद्दा है पर फिलहाल के लिए हम जानने वाले हैं ऐसे कुत्तों के बारे में जो खाने से पहले भगवान से प्रातना करते हैं जी हाँ, सब्विता सिर्फ इंसानों में ही नहीं होती, वो जानवरों में भी होती है कई बार आपने ऐसे बच्चों को देखा होगा, जो कटिन समय में अपनी मा की सेवा करते हैं पर शायद आपने ऐसे कुत्ते को नहीं देखा होगा, जो अपनी लेडी ओनर की सेवा करता हो कोल्ट ये एक ऐसा कुत्ता है जिसे इस तरह से ट्रेन किया गया है कि वो अपनी ओनर जिसे वो अपनी मा मानता है उसकी सेवा कर सके कोल्ट की मा को दिमागी बिमारी है इसलिए मा को मिर्गी के दोरे पड़ते हैं और वो बेवक्त बेहोश हो जाती है मा अगर बेहोश होने वाली हो तो कोल्ट साउधान हो जाता है और रूप्युक्त कदम उठाता है कोल्ट मा को सुब़ जल्दी उठाता है अगर मा जल्दी ना उठे तो छाती पर सिर रगकर हार्टबिट सुनता है मा को घुमाने के लिए मा की विल्चेर खीशता है सच में शायद इतना ख्याल कोई इंसान भी किसी का नहीं रखता होगा आज के लिए दोस्तों बस इतना ही आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करना न भूले और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कमेंट में जरूर बताएं फिर मिलूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार